हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Ambition Nursing Classes में। देखिए, जैसा आपको पता है कि हमारी एक तो MCQ सीरीज चल रही है और दूसरी हमारी थ्योरी की क्लासेस चल रही हैं, ठीक है। तो थ्योरी की क्लासेस भी आपको टॉपिक वाइज मिल रही हैं और साथ ही साथ MCQ क्लासेस भी आपको टॉपिक वाइज जो है वो मिल रही होंगी। अभी अपना जो टॉपिक चल रहा है वो चल रहा है कम्युनिटी हेल्थ। कम्युनिटी हेल्थ वाले जो वीडियोस हैं वो आपको मिल रहे हैं, उसकी यूनिट अपने स्टार्ट कर दी, जिसके फिफ्टी क्वेश्चन हमने क्या किए स्टार्ट कर दिए। आज की वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे फिफ्टी वन नंबर का क्वेश्चन और हंड्रेड क्वेश्चन तक हम इस वीडियो के अंदर कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन अपना करते हैं। जो टॉपिक चल रहा है वो बीसीजी वैक्सीन चल रहा है, यानी कि बीसीजी चल रहा है। अपन बात करते हैं, देखिए बीसीजी वैक्सीन इज गिवन, यानी कि बीसीजी वैक्सीन जो है वो किस प्रकार दी जाती है, इंट्रामस्कुलर दी जाती है, इंट्रावेनस दी जाती है, ओरली दी जाती है या फिर इंट्राडर्मल दी जाती है। तो हमें पता है जो बीसीजी की वैक्सीन होती है वो लेफ्ट डेल्टॉइड में दी जाती है और इंट्राडर्मल दी जाती है, यानी कि डायरेक्ट डर्मा डर्मस जो हमारी लेयर होती है उसके अंदर उसको इंसर्ट कर दिया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, technique of administration BCG vaccine is, यानी कि कौन सी टेक्निक है जिसमें एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं अपन बीसीजी वैक्सीन को, कौन सी है, जेट ट्रैक इंजेक्शन के द्वारा देते हैं, इंट्रावीनस इंजेक्शन से देते हैं, सब क्यूटेनियस इंजेक्शन देते हैं या फिर इंट्राडर्मल स्क्रैच इंजेक्शन देते हैं। तो अभी हमने ऊपर भी पढ़ा है कैसा होता है इंट्राडर्मल स्क्रैच इंजेक्शन ये होता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, देखिए the diluent used for reconstitution of BSG vaccine is, यानी कि जो सॉरी बीसीजी की जो वैक्सीन होती है उसके रिकॉन्स्टिट्यूशन uh, के लिए कौन सा डाइल्यूट जो है अपन यूज़ करते हैं, नॉर्मल सलाइन यूज़ करते हैं, ग्लिसरीन यूज़ करते हैं, डेक्सट्रोज यूज़ करते हैं या फिर डिस्टिल्ड वाटर को यूज़ करते हैं। तो इसके सही उत्तर की बात करें तो ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए डाइल्यूटेंट की हम बात कर रहे हैं, यूज़ किया जाता है बीसीजी के अंदर, वो नॉर्मल सलाइन का यूज़ किया जाता है जो कि डिस्टिल्ड वाटर में प्रोड्यूस इरिटेशन, यानी कि जो डिस्टिल्ड वाटर होता है वो इरिटेशन को प्रोड्यूस कर सकता है, यानी कि उससे अपन को इरिटेशन हो सकती है, ठीक है। देखिए डाइल्यूटेंट का मतलब अपन देखते हैं कि डाइल्यूटेंट का मतलब क्या होता है। तो देखिए एक प्रकार का ऐसा एजेंट जो कि रिड्यूस करता है पोटेंशी और कॉन्सेंट्रेशन को किसी भी सब्सटेंस के या फिर सॉल्यूशन के जिसमें अपन उसको ऐड कर देते हैं, यानी कि आ, कोई भी सब्सटेंस है या फिर कोई भी सॉल्यूशन है उसके कॉन्सेंट्रेशन को कम करने के लिए, उसकी पोटेंशी को कम करने के लिए जो एजेंट यूज़ किया जाता है उसे अपन क्या कहते हैं, डाइल्यूएंट कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, BCG vaccine is prepared by mixing, यानी कि जो बीसीजी की वैक्सीन होती है होती है उसको किस प्रकार से मिक्स करके प्रिपेयर किया जाता है। डिस्टिल वाटर को मिक्स करते हैं अपन, नॉर्मल सलाइन वाटर को मिक्स करते हैं, डेक्सट्रोज सॉल्यूशन को मिलाते हैं या फिर रिंगर्स लैक्टेट को अपन मिलाते हैं। तो यदि इसकी सही उत्तर की बात करें तो यहाँ पे बी ऑप्शन क्या है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, unused BCG vaccine should be discarded after, यानी कि यदि कोई बीसीजी वैक्सीन थी उसका यूज नहीं हुआ तो जो अनयूज्ड वैक्सीन होती है उसको डिस्कार्डेड कर देना चाहिए कितने घंटे के बाद, दो घंटे के बाद, चार घंटे के बाद, छः घंटे के बाद या फिर at the end of day, यानी कि दिन के बाद जब दिन खत्म हो जाए तो तब हमें उसको क्या कर देना चाहिए, डिस्ट्रक्ट कर डिस्कार्ड कर देना चाहिए। तो सही उत्तर की बात करें तो छः घंटे के बाद हमें उसको क्या कर देना चाहिए, डिस्कार्ड कर देना चाहिए। एक्सप्लेनेशन अपन इसकी देख लेते हैं एक बार, देखें। As per the W H O, W H O के अनुसार जो मोस्ट फ्रीज ड्राइड वैक्सीन होती है वो अनयूज्ड पोर्शन होता है उनका after reconstitution should be discarded at the end of working day और छः आवर, यानी कि या तो छः आवर के बाद उनको डिस्कार्डेड कर दें या फिर वर्किंग डे के एंड के टाइम पे अपन उसे क्या करते हैं, डिस्कार्ड करते हैं। If a BVM is attached on the level of vaccine, it can be used up to 28 days after opening it. यानी कि यदि उसके ऊपर BVM attach है तो फिर BVM का लेवल यदि उसके ऊपर लगा हुआ है वैक्सीन के ऊपर तो फिर अपन उसे 28 डेज तक यूज कर सकते हैं खोलने के बाद। यदि BVM attach है on the location other than level of the vaccine, या तो कैप पे लगा हुआ है या फिर नेक ऑफ वायल पे लगा हुआ है, it can be used up to end of immunization session within six hour of opening, यानी कि खुलने के छः घंटे के बाद वो यूज अपन कर सकते हैं बाद तक। Whichever comes first, example reconstitute B S G, B C G sorry, measles और येलो फीवर वैक्सीन में ऐसा हमें देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन देखिए, BCG vaccine once constitute should be used within, यानी कि जो बी एस बीसीजी की जो वैक्सीन होती है उसको यदि एक बार अपन कॉन्स्टिट्यूटेड कर देते हैं उसके कितने घंटे के अंदर उसको अपन को यूज़ कर लेना चाहिए। तो अभी हम ऊपर भी देख के आए हैं कितने घंटे के बाद अपन उसको यूज़ कर लेना चाहिए, तो छः घंटे के अंदर अंदर हमें उसका यूज़ कर लेना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, After preparation measles vaccine should be used, यानी कि अब अपन बात कर रहे हैं मीजल्स वैक्सीन की, तो मीजल्स वैक्सीन का अपन प्रिपरेशन कर लेते हैं, उसके कितने घंटे के बाद अपन उसको यूज़ कर लेना चाहिए। तो मीजल्स की जो वैक्सीन होती है उसको भी अपने को छः घंटे के अंदर अंदर यूज़ कर लेना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, The vaccine that leaves permanent scar in babies is, यानी कि ऐसी कौन सी वैक्सीन है जो कि एक परमानेंट स्कार छोड़ देती है बच्चों के अंदर। मीजल्स की ऐसी वैक्सीन है, पेंटावेलेंट है, डीपीटी है या फिर बीसीजी का टीका ऐसा होता है। तो बीसीजी की जो वैक्सीन होती है वो शोल्डर के ऊपर अपन उसको लगाते हैं, लेफ्ट डेल्टॉइड के अंदर लगाते हैं, तो वहाँ पे वो एक परमानेंट मार्क छोड़ देती है, परमानेंट स्कार छोड़ देती है। आप यदि देखेंगे तो आपके यदि बचपन में कभी लगा होगा टीका तो उसका परमानेंट टीका जो मार्क है वो आज भी अपने लेफ्ट डेल्टॉइड पे देखने के लिए मिल जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। After giving BCG scar gets formed in, यानी कि जब बीसीजी लग जाता है तो स्कार उसका बनना कब स्टार्ट हो जाता है, दो मंथ के अंदर, वन मंथ के अंदर, तीन दिन के अंदर या फिर दो वीक्स के अंदर। तो यदि हम इसके सही उत्तर की बात कर लें तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा दो महीने इसका राइट ऑप्शन होने वाला है। अगला क्वेश्चन, इसकी एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं एक बार। अब पेप्यूल चार से आठ एम एम का develop after two to three weeks of injection, यानी इंजेक्शन के दो से तीन दिन के बाद एक पेप्यूल चार से आठ एम एम का बनना स्टार्ट होता है, which healing occurs spontaneously into six to twelve week with leaving a permanent scar. फिर वो धीरे धीरे क्या होता है, खत्म होना स्टार्ट होता है, छः से बारह वीक के अंदर वो एक परमानेंट स्कार छोड़ के खत्म हो जाता है, हील हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, BCG vaccine given to protect child against, यानी कि हम इतनी देर से बीसीजी वैक्सीन की बात कर रहे हैं, तो ये जो बीसीजी की वैक्सीन होती है ये बच्चों को किस चीज़ से प्रोटेक्ट करती है, डिप्थीरिया से, टिटेनस से, टाइफॉइड से या फिर ट्यूबरक्लोसिस से। यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो डी ऑप्शन इसका क्या रहेगा, करेक्ट आंसर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन देखिए, dose of BCG at birth, यानी कि बीसीजी की अपन वैक्सीन देते हैं उसकी डोज जन्म के समय पे कितनी होनी चाहिए, बर्थ के टाइम पे कितनी होनी चाहिए, जीरो पॉइंट वन एम एल होनी चाहिए, zero point zero five M L होनी चाहिए, फाइव एम एल होनी चाहिए या फिर टू एम एल होनी चाहिए। सही उत्तर की बात करें तो इसका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए dose of BCG at birth और below four weeks zero point zero five M L and above four weeks zero point one M L तक चली जानी चाहिए, यानी कि चार वीक से पहले का यदि बच्चा है, कम का बच्चा है तो zero point zero five M L होनी चाहिए और उससे ज़्यादा बड़ा है तो जीरो पॉइंट वन एम एल उसको देनी चाहिए। ये डोज फिक्स होती है।
अगले क्वेश्चन पे अपन आते हैं 62 नंबर पे। According to national immunization schedule for children BCG vaccine is given at, यानी कि जो नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल था उसके अनुसार बच्चों को बीसीजी वैक्सीन कब देनी चाहिए, टेन ईयर ऑफ एज पे, वन ईयर ऑफ एज पे, बर्थ के टाइम पे या फिर सिक्स मंथ ऑफ एज पे। यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो सी ऑप्शन इस पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन देखिए, अगले जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो है पोलियो वैक्सीन के, यानी कि यहाँ पे अपनी बीसीजी वैक्सीन जो है वो कंप्लीट हो गई है। अब अपन बात करेंगे पोलियो वैक्सीन के बारे में। क्वेश्चन देखिए 63 नंबर का, OPV was added to immunization schedule in this year, यानी कि जो ओपीवी है उसको ऐड किया गया था इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में किस साल के अंदर, 1979 के अंदर, 1976 के अंदर, 1995 के अंदर या फिर 1984 के अंदर। सही उत्तर की बात कर लें तो यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओपीवी जो है वो 1979 के अंदर मीजल्स और 1985 के अंदर ईपीआई को क्या कर दिया गया था, ऐड कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, Polio vaccine is prepared form, यानी कि जो पोलियो वैक्सीन होती है उसको किस प्रकार से प्रिपेयर किया जाता है, लिव एटेन्यूएटेड ऑर्गेनिज्म से, किल्ड ऑर्गेनिज्म से, टॉक्सॉइड से या फिर एरोबिक बैक्टीरिया से। तो हमें पता पोलियो वैक्सीन के अंदर क्या होता है, लिव्ड एटेन्यूएटेड वैक्सीन या फिर सॉरी ऑर्गेनिज्म होता है। इसका एक्सप्लेनेशन देखें, live oral polio virus vaccine जिसे अपन ओपीवी भी कहते हैं, और सेविन वैक्सीन जो क्या है, polio is a polio vaccine prepared from three types of live attenuated polio virus जिसे अपन ट्राइवेलेंट कहते हैं। ठीक है, इसमें जो वायरस डलता है वो कैसा होता है, इनएक्टिवेटेड फॉर्म में होता है। और साल्क वैक्सीन होती है जिसके अंदर content all the three type of polio virus inactivated by formalin, यानी कि इसके अंदर जो वायरसेस होते हैं वो तीनों प्रकार के वायरस होते हैं जिनसे पोलियो होता है और उनको अपन इनएक्टिवेट कर देते हैं किसके द्वारा, फॉर्मेलिन के द्वारा। ठीक है, फिर इसे डाला जाता है जो अपन मुंह से लेते हैं इसको, ठीक है, ओरली इसको अपन देते हैं बीच जो सॉरी पोलियो की जो वैक्सीन होती है उसको। देखें, full IPV administered by IM route and fractional IPV one fifth of full IPV dose via the intradermal route, right upper arm पे लगाई जाती है। Salk is now the only polio vaccine administered in USA, now it is also started in use in India. ठीक है, अगला देखें, inactivated polio vaccine is administered as, यानी कि जो इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन होती है उसको एडमिनिस्टर्ड किया जाता है कहाँ पे, सबक्यूटेनियस इंजेक्शन के द्वारा, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के द्वारा, इंट्रावेनस इंजेक्शन के द्वारा या फिर ओरल ड्रॉप्स के द्वारा। तो जो इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन होती है उसको इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के द्वारा क्या किया जाता है, एडमिनिस्टर किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, <clears throat> which vaccine should not be administered to child with history of anaphylactic reaction to neomycin, OPV है, आईपीवी है, बीसीजी ही है या फिर एमएमआर है। सही उत्तर की बात कर लें तो यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। देखिए फ्यू वैक्सीन्स जिसमें आती है आपकी एमएमआर आती है, आईपीवी आती है, इसके अंदर कंटेंट होता है क्या, एंटीबायोटिक, जिसमें आता है नियोमाइसिन। इसको टू प्रिवेंट प्रिवेंट करने के लिए bacterial contamination, so it should not be administered to child with history of anaphylactic reaction to neomycin. तो बैक्टीरियल कॉन्टामिनेशन को प्रिवेंट करने के लिए ये दी जाती है, इसलिए कभी भी अपन एडमिनिस्टर नहीं करनी चाहिए किसी भी बच्चे को जब तक कि हमें उसके ये चीज़ पता चल जाए कि उसके अंदर एनाफाइलेटिक रिएक्शन होता है नियोमाइसिन से, उसकी हिस्ट्री यदि है उसके साथ तो हमें ये चीज़ उसको नहीं देनी चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए Oral vaccine used to prevent, यानी कि ऐसी कौन सी ओरल वैक्सीन है जिससे जो प्रिवेंट करती है मम्स को, ट्यूबरक्लोसिस को, पोलियो को या फिर मीजल्स को। तो हमें पता है कौन सी है, पोलियो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखें, pulse polio is a, pulse polio क्या है, एक प्रोग्राम है, एक कैंपेन है, एक इंस्टीट्यूशन है या फिर एक ऑर्गेनाइजेशन है। तो पल्स पोलियो का है एक प्रकार का कैंपेन है जो कि पोलियो को आ, कम करने के लिए या फिर खत्म करने के लिए चलाया गया था। देखिए पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन पीपीआई जिसे शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, एक लार्जेस्ट पब्लिक हेल्थ कैंपेन था of country against eradication of polio, यानी कि उसको इरेडिकेशन करने के लिए पोलियो के लिए एक चलाया गया था कंट्री के द्वारा। First round of PPI conducted 9 December 1995 and 20 January 1996 तक ये चला था, यानी कि छः वीक के इंटरवल के अंदर अंदर ये दो बार चला था। आगे देखें, when was first round of pulse polio immunization started, वही क्वेश्चन फिर से पूछ लिया, तो कब आया था ये, सबसे पहले दिसंबर 1995 के अंदर इसको सबसे पहला राउंड इसका आया था। अगला देखें, in which year was the pulse polio immunization programme launched in India. अब ये पूछ रहा है कि ये पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम था ये इंडिया के अंदर कब लॉन्च हुआ था, तो इंडिया के अंदर ये लॉन्च हुआ था 1995 के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिए 71 नंबर का, OPV under pulse polio immunization programme is given to children of what age, up to one year, up to three year, up to five year, up to seven year. यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखें, what would you do if the BBM और ओपीवी वैक्सीन इज अनयूजुअल, यानी कि अपन क्या करेंगे यदि बीबीएम और बीबीएम है ओपीवी का वैक्सीन का वो क्या हो गया, अनयूजुअल हो गया है, तो give vaccine to the child, बच्चे को दे देंगे, सीएमओएच को रिपोर्ट करेंगे, do not give the vaccine to the child, बच्चे को नहीं देंगे, vaccine vial kept in the sunlight, क्या उसको क्या कर देंगे, सनलाइट के अंदर रख देंगे। तो यदि हम इसके सही उत्तर की बात कर लें तो सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए the colour of the centre square in the vaccine vial monitor in well stored polio vaccine should be, कैसा होना चाहिए, व्हाइट होना चाहिए, वायलेट होना चाहिए, ब्लू होना चाहिए या पिंक होना चाहिए। तो व्हाइट इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए कुछ मिसलेनियस वैक्सीन होती हैं जिनकी अपन यहाँ पे बात कर लेते हैं। अब जो पोलियो वैक्सीन है उसके क्वेश्चंस भी क्या हो गए, कंप्लीट हो गए। चलिए 74 नंबर क्वेश्चन पे अपन आते हैं। A clinic nurse prepare to administer an MMR vaccine to a five year old child, the nurse administer this vaccine. कैसे नर्स जो है कौन सी वैक्सीन को एडमिनिस्टर करेगी, intramuscularly in the anterolateral aspect of the thighs, intramuscularly in the deltoid muscle, subcutaneously in the outer aspect of upper arm, subcutaneously in the gluteal muscles. यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखें एमएमआर जिसके अंदर आता है मीजल्स आता है, मम्स आता है और रुबेला आता है, एक लिव वायरल वैक्सीन है जो कि एडमिनिस्टर की जाती है सबक्यूटेनस यानी कि एससी के द्वारा into upper outer aspect of the right upper arm. ठीक है, आगे बढ़ें, two dose of vaccine are required for complete protection, यानी कि इसकी कंप्लीट प्रोटेक्शन के लिए दो वैक्सीन की डोज क्या होती है, रिक्वायर्ड होती है। पहली जो है वो नौ से बारह महीने के अंदर दी जाती है और सेकंड जो है चार वीक के गैप के बाद दी जाती है। फर्स्ट कौन सी होती है, डीपीबी के साथ, डीपीटी के साथ दी जाती है और ओपीवी बूस्टर के साथ दी जाती है, but must be give before the five year of, लेकिन पाँच साल के उम्र होने से पहले पहले ये चीज़ जो है वो दे देनी चाहिए।
अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is not related to MMR vaccine, यानी कि कौन सी इनमें से जो वैक्सीन है एमएमआर वैक्सीन से रिलेटेड नहीं है। तो एमएमआर के अंदर कौन सा आता है, देखिए मीजल्स आता है, मम्स आता है और रुबेला आता है। तो देखिए रुबेला भी है, मम्स भी है, मीजल्स भी है, लेकिन रिकेट्स इसके अंदर नहीं है। यही ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे अपन आते हैं, 76 नंबर का क्वेश्चन हमारा। चलिए MMR vaccine should be given at the age of, यानी कि एमएमआर जो वैक्सीन होती है उसको कब देना चाहिए, ना 9 से 12 महीने के अंदर, 0 से 40 दिन के अंदर, ग्यारह यानी कि ये है आपका डेढ़ से दो महीने, ढाई ढाई महीने के अंदर, पंद्रह से ग्यारह अठारह महीने के अंदर। तो सही उत्तर की बात करें तो 9 से 12 के अंदर आपको जो एज है इसके अंदर दे देनी चाहिए। आगे देखें टाइप ऑफ एमएमआर वैक्सीन, यानी कि जो एमएमआर वैक्सीन है उसका टाइप कौन सा होता है, किल्ड वायरल होती है, लिव बैक्टीरियल होता है, लिव वायरल होता है या फिर किल्ड बैक्टीरियल होती है। तो हमें पता है जो एमएमआर की वैक्सीन होती है वो लिव वायरल प्रकार की वैक्सीन होती है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, देखें recommended site of administration of DPT in infant is, यानी कि डीपीटी के इन्फेंट के अंदर यदि डीपीटी हुई है तो उसके लिए रिकमेंडेड साइट कौन सी होती है टीके के लिए, ग्लूटल के स्थान पर, डेल्टॉइड पर, लेटरल एस्पेक्ट ऑफ थाइज पर या फिर फोर आर्म पर, आर्म पर। यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन की बात करें, देखिए ऑल इंट्रामस्कुलर वैक्सीन्स जो होती हैं जिसके अंदर इंक्लूडेड होती है DPT, now pentavalent at the place of DPT, ठीक है। Into infant should be administered in vastus lateral muscles of lateral aspect of thigh. लेकिन बच्चे के अंदर जब हम बात करते हैं तो एडमिनिस्टर की जाती है कहाँ पे, वेस्टस लेटरलिस में जो मसल्स होती है जो कि लेटरल एस्पेक्ट होता है किसका, थाई को, वहाँ पे इसको लगाने के लिए एडमिनिस्टर किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए 79 number question, route of DPT vaccine is, DPT vaccine का रूट क्या होना चाहिए, ओरल, सबक्यूटेनियस, आईएम और आईबी। यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, DPT vaccination is for protection against, यानी कि जो डीपीटी वैक्सीनेशन हो जाए वो किसके अगेंस्ट प्रोटेक्शन हमें देता है, डायरिया, पर्चुसिस और टेटेनस के अगेंस्ट, डायरिया, पोलियो, टेटेनस के अगेंस्ट, डिप्थीरिया, पर्चुसिस और टेटनस के अगेंस्ट, डिप्थीरिया, पोलियो और टेटनस के अगेंस्ट। यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। In following which vaccine is given to a pregnant lady, यानी कि आ, कौन सी ऐसी वैक्सीन है जो कि प्रेग्नेंट लेडी के लिए दी जाती है, मीजल्स, बीसीजी, टेटनस या फिर डीपीटी। हम इसके सही उत्तर की बात करें तो सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा tetanus. Immunization of pregnant female by tetanus toxoid should be as per, किस प्रकार से देनी चाहिए देखें, फर्स्ट डोज जो है वो जीरो पॉइंट फाइव एम एल की I am root से देनी चाहिए upper arm at the sixteen to twenty four weeks as soon as pregnancy recognise. इसके बाद सेकंड डोज देनी चाहिए ट्वेंटी फोर से लेकर थर्टी वीक्स के अंदर। मिनिमल इंटरवल रखना चाहिए दो डोज के बीच में लगभग एक महीने का होना चाहिए। सेकंड डोज जो है वो should be one month before EDD, ठीक है। इसके बाद बात करें give only one booster if second pregnancy occur within next three years. आगे बात करें अवॉइड लिव वायरस वैक्सीन, जिसमें मीजल्स आती है, रुबेला आती है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी के टाइम पे ये जो लाइव वायरस है ये वैक्सीन हमें नहीं देनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, an unimmunised pregnant women Reports for vaccination about 20 days prior to expected date of delivery, the nursing action will be कितना होना चाहिए? गिव वन, क्या एक्शन होना चाहिए? Give one dose of tetanus toxoid and advise second dose after delivery, give two dose of tetanus toxoid with two weeks interval, advise passive immunization after delivery, या फिर गिव एंटी टेटनस इम्यूनोग्लोबुलिन। यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो ए ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। Give first dose of tetanus toxoid to an unimmunized pregnant woman whenever she approaches the hospital and second dose must be after one month, यानी कि दोनों के बीच में वन मंथ का गैप होना चाहिए। Which of the following vaccine is routinely routinely give in pregnancy, यानी कि कौन सी ऐसी वैक्सीन है जो कि रूटीनली प्रेगनेंसी के अंदर दी जाती है? इन्फ्लुएंजा है, टेटनस है, ओरल पोलियो है या फिर रेबीज है। सही उत्तर की बात करें तो टेटनस जो है वो रेगुलरली या फिर हम बात करें रूटीनली देनी चाहिए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Minimum interval between the two dose of tetanus toxoid injection for a pregnant woman should be कितना होना चाहिए? एट वीक का होना चाहिए, फोर वीक्स का होना चाहिए, थ्री वीक्स का होना चाहिए या फिर टू वीक्स का होना चाहिए। सही उत्तर की बात करें तो यहाँ फोर वीक्स जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। The minimum number of dose of tetanus toxoid given to a pregnant woman is three, one, two या फिर फोर, यानी कि टेटनस टॉक्सॉइड के लिए एक प्रेग्नेंट वुमेन को कितने मिनिमम नंबर ऑफ डोज दी जाती हैं? तो आपको पता है मिनिमम की बात करें हम यहाँ पे तो दो डोज जो है वो दी जाती हैं। पहली डोज दी जाती है जितनी जल्दी प्रेगनेंसी रिकॉग्नाइज होता है उसके तुरंत बाद, दूसरी डोज दी जाती है उसके अगले महीने, यानी कि बीच में कितना होना चाहिए, एक महीने का गैप होना चाहिए। 86 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए, a rubella vaccine is prescribed to administer to a two days postpartum client. The nurse preparing for administer the vaccine develop a list of a potential risk associate with this vaccine. The nurse reviews the list with the client and the caution client to avoid. यानी कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि क्लाइंट को अवॉइड करने के लिए कहा जाता है। देखिए, sunlight for three days, scratching the injection site, pregnancy for two three month after vaccination, sexual intercourse for two three month after the vaccination. सही उत्तर की बात करें तो यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रूबेला वैक्सीन के बारे में कुछ और चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं, ये आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। अपन आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, 87 नंबर क्वेश्चन देखिए। Which of following vaccine contraindicated in pregnancy, कौन सी ऐसी वैक्सीन है जो कि कॉन्ट्राडिक्टेड रहती हैं प्रेगनेंसी के दौरान? तो देखिए रुबेला है, डिप्थीरिया है, टेटनस है या फिर हेपेटाइटिस है। तो बिल्कुल रुबेला जो है वैक्सीन है वो क्या रहती है, कॉन्ट्राडिक्टेड रहती है, बिल्कुल इनको नहीं देना चाहिए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए, a seven year old girl is to begin her first immunization schedule. एक सात साल की बच्ची है जो कि अपने फर्स्ट इम्यूनाइजेशन शेड्यूल को क्या कर रही है, स्टार्ट कर रही है। According to the recommended guideline, guideline के अनुसार which of the following vaccine is not needed, यानी कि किस वैक्सीन की अब उस बच्ची को ज़रूरत नहीं है, पोलियो की, मीजल्स की, पर्टुसिस की या फिर मम्स की। तो यहाँ पे हम बात करें सी ऑप्शन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए क्या इसकी एक्सप्लेनेशन है। Since the severity of pertussis infection decrease with age, so the pertussis compartment of DPT vaccine is not usually recommended after the age of six, यानी कि छः साल के बाद उसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाती, इसलिए अपन देखते हैं कि यूजुअली जो है छः साल के बाद उसको रिकमेंडेड नहीं किया जाता है। Therefore, if a seven year old child, seven year child not received primary immunization, need only two dose of DT one month apart. Although polio, measles and mumps also not needed है सेवन ईयर। इसके साथ साथ हम बात करें तो जो पोलियो है, मीजल्स है और मम्स है, ये भी नीडेड नहीं होती सात साल के अंदर अंदर बात करें। The reason why DPT is replaced by DT for children above two year. Options देखते हैं, देखिए इसके। Pertussis is more prevalent before two years, diphtheria component is only required, DT is better than DPT when immunity is required, children above two years not need heavy vaccination. सही उत्तर की बात करें तो यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्यों रीजन है देखिए, बिकॉज द पार्चोसिस जिसे वूपिंग कफ भी कहते हैं, एक प्राइमरली डिजीज है, primarily are disease of infant and pre school children below the age of five year. क्योंकि ये जो पार्चोसिस है ये डिजीज़ ही पाँच साल से छोटे बच्चों की है, यदि वो एज निकल गई तो उसके बाद ये डिजीज़ होती नहीं है, तो वहाँ पे अपने को वैक्सीन की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। एक छः साल का बच्चा है, no immunization schedule, having no immunization, किसी प्रकार का टीकाकरण उसका नहीं हुआ है, उसको अपन कौन सा टीका देंगे? ओपीवी का देंगे, बीसीजी और मीजल्स और डीपीटी का देंगे, ओपीवी, बीसीजी और मीजल्स और डीटी का देंगे, ओपीवी, बीसीजी और टीटी का देंगे, बीसीजी और टेटनस टॉक्सॉइड देंगे। सही उत्तर की बात कर लें तो यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। After six year pertussis part of immunization is removed only. ठीक है, अगले आते हैं नाइन्टी वन नंबर क्वेश्चन पे। देखिए, injecting of an antigen, antiserum और antitoxin into an individual to produce immunity to a specific disease called, इस प्रकार को अपन क्या कहते हैं? इनोक्यूलेशन कहते हैं, कॉन्करेंट इन्फेक्शन कहते हैं, ससेप्टिबिलिटी कहते हैं या फिर करियर कंट्रोल कहते हैं। यदि सही उत्तर की बात करें तो ए ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनक्यूलेशन जिसे वैक्सीनेशन भी कहा जाता है, इसका मतलब होता है इंजेक्शन और इंट्रोडक्शन ऑफ एन एंटीजन और microbe into a person to produce immunity against the specific disease. यानी कि वैक्सीनेशन का मतलब क्या होता है कि अपन इंजेक्शन करते हैं या फिर इंट्रोडक्शन करते हैं किसी भी एंटीजन को या किसी भी माइक्रोब्स को किसी एक पर्सन के अंदर, जिससे कि उसके अंदर इम्यूनिटी बन जाए उस स्पेसिफिक डिजीज के लिए। ठीक है, जो माइक्रोब्स या जो एंटीजन हमने उसके लिए डाला है। अब देखिए, which of the following is not a live vaccine, typhoid, H I V vaccine, OPV या फिर बीसीजी। तो सही उत्तर की बात कर लें, एचआईवी वैक्सीन जो है एक लिव वैक्सीन नहीं है। Haemophilus influenza type B vaccine जिसे अपन एचआईवी वैक्सीन भी कहते हैं, एक killed vaccine created by combining purified polysaccharide antigen from the Haemophilus influenza bacteria and a carrier protein, इनसे मिलकर ये बनती है। It reduce the risk of childhood epiglottis meningitis, यानी कि ये रिड्यूस करती है रिस्क को एक बचपन में होने वाले जो एपिग्लोटिस मेनिनजाइटिस और अदर डिजीज जो कि कॉज होती है किसके द्वारा, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा के द्वारा, पाँच साल के नीचे नीचे। H I V should be administered at six, ten और फोर्टीन वीक, यानी कि इन वीक्स पर इसको क्या किया जाता है, एडमिनिस्टर किया जाता है। Now it is included into pentavalent vaccine, इसको अपन इंक्लूड कर लेते हैं, यानी कि अभी इंक्लूड हो गई है इसके अंदर पेंटावेलेंट वैक्सीन के अंदर। आगे बढ़ते हैं, देखिए 93 नंबर क्वेश्चन की हम यहाँ पे बात करें तो side effect of Haemophilus influenza vaccine is, यानी कि हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा वैक्सीन है, इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हैं। कौन कौन से हैं? लेथार्जी है, लो ग्रेड फीवर है, यूट्रिकेरिया है और जनरलाइज्ड रैशेज हैं। यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा।
देखिए some mild problem that occur after Haemophilus influenza vaccine are, कुछ माइल्ड प्रॉब्लम्स हो सकती हैं जिनमें कौन सा आता है, फीवर आता है, रेडनेस होती है, पेन होती है, swelling at the site of injection होता है। Other rare vaccine reaction are anaphylaxis which characterized by severe allergic reaction, urticaria etc. It can be occur into any vaccine but are very rare. आगे बढ़ते हैं, देखिए pentavalent vaccine provide protection against, यानी कि जो पेंटावैलेंट वैक्सीन होती है वो किसके अगेंस्ट प्रोटेक्शन हमें प्रोवाइड कराती हैं, diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B और हीमोफिलस बी, या फिर polio, TB, measles, mumps, Haemophilus B, measles, mumps, rubella, TB और Haemophilus B, measles, mumps, rubella, hepatitis B और एचआईवी। यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखें पेंटावैलेंट जो वैक्सीन होती है वो प्रोवाइड करती है protection protection against diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B और एचआईवी के। इट गिव्स सिक्स, टेन और फोर्टीन वीक के अंदर मैक्सिमम एक साल के अंदर अंदर ये सारी चीज़ें हो जानी चाहिए। By I M route, intramuscular route के द्वारा, left anterolateral side of mid thigh in zero one five million solution, no booster dose, booster dose की इसको जरूरत नहीं पड़ती है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, देखिए open vial policy is applicable to which of the following vaccine. कौन सी वैक्सीन है, देखिए मीजल्स है, जापानीज इंसेफेलाइटिस है, रोटा वायरस है, रोटो वायरस है या फिर हेपेटाइटिस बी है। यदि हम इसके सही उत्तर की बात करें तो यहाँ पर डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे इसकी एक्सप्लेनेशन भी दी हुई है, आप आराम से वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। चलिए diluent use into measles should store, यानी कि जो डाइल्यूएंट होता है ये मीजल्स में यूज किया जाता है उसको किस तरह पे अपन स्टोर करके रखते हैं, फ्रीजर के अंदर रखते हैं, दो डिग्री से आठ डिग्री सेंटीग्रेड पर स्टोर करके रखते हैं, या फिर ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पर स्टोर करके रखते हैं, या फिर रूम टेम्परेचर पर स्टोर करके रखते हैं। बी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। और डाइल्यूएंट जिसमें आता है an agent that reduce the concentration of the substance और solution to which it is added of vaccine including measles should store refrigerated between two degree to eight degree centigrade. इस पर अपन इसको क्या करके रखते हैं, स्टोर करके रखते हैं। आगे बढ़ते हैं 97 नंबर क्वेश्चन पे देखिए, in which condition vaccine into vaccine carrier can be used till 48 hours, if lid is tightly closed, if carrier is in cool place, if ice packs in still frozen, या फिर ऑल ऑफ द अबव। सही उत्तर की बात करें तो डी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए नाइन्टी एट नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, how many fully frozen ice packs to be used inside the vaccine carrier, यानी कि फुली फ्रोजन आइस पैक्स कितनी यूज किए जाते हैं कि वैक्सीन करियर के लिए, दो, चार, छः या फिर आठ। सही उत्तर की बात करें तो चार जो आइस पैक्स है उनका यूज किया जाता है। आगे बढ़ते हैं 99 नंबर क्वेश्चन पे देखिए, which of the following statement is most appropriate to convince convince a mother for immunization of her child, यानी कि कौन सा इनमें से बढ़िया अप्रोप्रिएट, मोस्ट अप्रोप्रिएट स्टेटमेंट है एक ऐसी मदर के लिए uh, जिसको अपन कन्विंस करना चाहते हैं कि उसके बच्चे का अपने को इम्यूनाइजेशन करना है या फिर uh, हम कहें टीकाकरण करना है, इसको क्या करना है, टीका लगाना है। तो देखें immunization is okay for your baby, vaccine are expensive but you are getting it free, vaccine will prevent the occurrence of the disease in future for mean government will take care of all post immunization complications. तो देखिए सबसे बढ़िया जो इसमें स्टेटमेंट होने वाला है वो बिल्कुल सी रहेगा कि वैक्सीन जो है वो आपको प्रिवेंट करेगी भविष्य में होने वाली किसी भी डिजीज़ के लिए। इसलिए ये क्या हुआ, बहुत ज़रूरी है आपके लिए, इसको लगवा लीजिए। तो इस चीज़ से वो उसकी मदर है वो क्या हो जाएगी, कन्विंस हो जाएगी। वैक्सीन के अंदर कन्वेंट सॉरी वैक्सीन के अंदर कंटेंट होता है क्या, वीकेंड और किल्ड माइक्रोऑर्गेनिज्म होते हैं, इनएक्टिव टॉक्सिन्स होते हैं या फिर टॉक्सॉइड होते हैं, जिनको डेराइव किया गया है कहाँ से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, और उनके कुछ प्रोडक्ट होते हैं which will prevent occurrence of some disease that content it. आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखिए, vaccine which prevent the effect of future infection are, यानी कि ऐसी वैक्सीन कौन सी है जो कि प्रिवेंट करती है इफेक्ट ऑफ फ्यूचर इन्फेक्शन से। देखिए थेराप्यूटिक वैक्सीन होती है, किल्ड वैक्सीन होती है, प्रोफाइलेक्टिक वैक्सीन होती है या फिर टॉक्सॉइड होती है। तो सही ऑप्शन की बात करें तो सी ऑप्शन का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए vaccine can be prophylactic, prophylactic का मतलब क्या होता है, टू प्रिवेंट और ameliorate the effect of future infection by any natural wild pathogen, और मे बी थेराप्यूटिक। थेराप्यूटिक का मतलब क्या होता है, वैक्सीन अगेंस्ट कैंसर। तो इस तरीके से हमारे आज के हंड्रेड क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन फिफ्टी सॉरी वन जीरो वन से लेके और वन फाइव वन तक, यानी कि पचास क्वेश्चन अगले वीडियो के अंदर अपन कंप्लीट करने वाले हैं। वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। देश से प्यार करें, माता पिता से प्यार करें। जय हिंद।